Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं बालों से रिलेटेड बहुत अच्छा सा hair mask लेकर आई हूँ, या hair pack भी आप कह सकते हो। इसमें मैं दही, सरसों का तेल और नींबू का यूज़ कर रही हूँ। ये तीनों चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं। आपने अपनी दादी, नानी और अपनी मम्मी से भी सुना होगा कि पहले के लोग सरसों के तेल को ही लगाते थे, एक ही तेल लगाते थे, होता है सरसों का तेल, उसी को अपना बॉडी में भी लगाते थे, अपने हेयर्स में भी लगाते थे और दही को भी अपने बालों में लगाते थे और खाते भी थे। पर आजकल का ज़माना क्या है, लोग इन दोनों चीज़ों को सिर्फ खाते हैं, लगाते नहीं हैं। लगाते क्या है, बाहर के जो प्रोडक्ट्स आते हैं जो उनको यूज़ करते हैं, चाहे भले उनसे बाल डैमेज हो फिर भी उन्हीं को लोग आजकल प्रेफर ज़्यादा करते हैं। पर मैं ये कहूँगी नेचुरल चीज़ों को ज़्यादा प्रेफर करें। ये सब चीज़ें इमरजेंसी के लिए अच्छी होती हैं, जब हम अपने घर से बाहर हो, हमारे पास ये सब चीज़ें अवेलेबल ना हो तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हो। बाकी अगर घर पे हैं आप हैं और अवेलेबल हैं तो आप हो सके कोशिश यही करें कि नेचुरल चीज़ों को ही अपने बालों में, अपनी स्किन में, सब जगह नेचुरल चीज़ों को ही यूज़ करें। इससे क्या होता है, हमारे बालों को फ़ायदा ही होता है, नुकसान कुछ भी नहीं होता है। और उससे क्या होता है, हमारे बालों में नुकसान होने के चांस रहते हैं क्योंकि उनमें केमिकल होता है। उसमें लिखा ज़रूर रहता है कि केमिकल नहीं है कुछ भी, पर फिर भी उसमें थोड़ा बहुत केमिकल होता है जो हमारे बालों को नुकसान दे सकता है। और बाल ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, एक बार ख़राब हो गई तो सही होने में सालों लग जाते हैं। इसलिए बालों की केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बालों की बहुत ज़्यादा केयर भी करनी पड़ती है। इसलिए मैं ये hair mask लेकर आई हूँ। ये hair mask बहुत ज़्यादा अच्छा है, इससे आपके बाल बहुत ज़्यादा शाइनी होंगे, मुलायम होंगे, ड्राई बालों की समस्या वो भी दूर होगी, दो मुँह बाल हैं उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा और बाल बहुत ज़्यादा चमकदार हो जाएंगे और सॉफ्ट हेल्दी हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं इस रेमेडी को किस तरह बनाना है, किस तरह लगाना है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, सभी को मैं विस्तार से बताऊंगी। पहले तो चलते हैं रेमेडी की तरफ।
Hair mask बनाने के लिए मैंने तीन बड़े चम्मच Curd ले लिया है। आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से ले लीजिएगा। मेरी लेंथ शोल्डर से थोड़ी नीचे है बालों की, उस हिसाब से ले रही हूँ। और दो बड़े चम्मच मैंने इसमें सरसों का तेल डाल दिया हो, एक बड़ा चम्मच नींबू का रस मैंने इसे मिक्स कर दिया और इसे अच्छे से पूरा पेस्ट को मिक्स कर लेना है। तो जब ये मिक्स हो जाएगा तब हम इसे अपने बालों में अप्लाई करेंगे। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया, इस तरह का कुछ पेस्ट बन गया है। अब अपने बालों में और रूट्स में इसे अप्लाई करना है। आप चाहो तो अपने बालों को डिवाइड कर लीजिए और फिर उसके बाद अप्लाई करिएगा तो और इजी हो जाएगा अप्लाई करना। आप इस तरह से स्कैल्प में अप्लाई करिएगा, रूट्स में अप्लाई करिए, उसके बाद पूरे बालों में इसे अप्लाई कर लीजिएगा। Hair mask अप्लाई करने से पहले बालों को वॉश ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा बालों को नरिश करता है। आपके बाल बहुत ज़्यादा रूखे हैं, ड्राई हैं, frizzy बहुत है, बहुत उलझते हैं, बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। आपके बालों में आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं, आपके स्कैल्प में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, dryness बहुत ज़्यादा है, तो इन सब से आपको छुटकारा मिलेगा। साथ ही साथ अगर आपके बाल दो मुँहे हो गए हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। इस तरह से आपको पूरे बालों में अप्लाई कर लेना। उसके बाद आपको दो तीन मिनट तक हल्के हाथों से अपने बालों में मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आप अपने बालों को अच्छे से बांध लीजिए और इसे 40 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ दीजिएगा और 40 मिनट बाद मैं आपसे मिलती हूँ।
ये देखिए 40 मिनट हो गए हैं और अब मैं अपने बालों को हेयर वॉश करूँगी और माइल्ड शैम्पू का यूज़ करना है, ये याद रखिएगा। वॉश करने के बाद मेरे हेयर्स बहुत ज़्यादा सिल्की और बहुत ही स्मूथ और छूने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे अपने बालों में। और देखिए ड्राई होने के बाद आप खुद ही देख सकते हो कितने ज़्यादा शाइन कर रहे हैं और फ्रिजीनेस बिल्कुल ख़त्म हो गई है, बहुत प्यारा बाल लग रहा है। इस hair mask को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके बाल बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगे।
इस hair mask को लगाने के बाद आपके बालों में क्या-क्या फ़ायदे होंगे तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सरसों का तेल मैंने इसमें यूज़ किया है, तो सरसों के तेल में सेलेनियम और ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं जो हमारे बालों के रूखेपन को ख़त्म कर देते हैं। मतलब आपके बाल अगर रूखे हैं तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा और साथ ही साथ कंडीशनिंग भी कर देते हैं। सरसों के तेल से हमारे बाल बहुत ज़्यादा मुलायम हो जाते हैं और खूब चमकदार भी हो जाते हैं। और वहीं बात करें दही की, तो दही में होते हैं protein और lactic acid जैसे तत्व होते हैं जो हमारे बालों को बहुत ज़्यादा घना बनाते हैं, काला बनाते हैं और बालों में अगर दो मुँहे बाल की आपकी समस्या है तो उसको भी कम करते हैं। साथ ही साथ ये हमारे बालों की ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा मददगार होते हैं। इस मास्क को लगाने से पहले आपको एक बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आपके स्कैल्प में मुहासे हैं या मुहासे की समस्या है आपको, तो आपको ये वाला मास्क नहीं लगाना है, क्योंकि इसमें मैंने सरसों का तेल का यूज़ किया है। सरसों का तेल बहुत ज़्यादा गर्म होता है जिससे आपके मुहासों की समस्या और ज़्यादा बढ़ सकती है, इसलिए आप इसे अवॉइड करिएगा और मत लगाइएगा। मैंने हेयर से रिलेटेड और भी रेमेडीज़ अपने चैनल पर शेयर की हैं, उनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और मैं अपने चैनल पे बच्चों के कपड़े, साड़ी, कर्टेन और बेबी प्रोडक्ट्स, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट, इन सब के रिव्यू भी करती रहती हूँ और टाइम टाइम पर घरेलू नुस्खे भी मैं शेयर करती रहती हूँ। तो सभी के वीडियोस आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो और इसी तरह मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए tata, bye bye, love you, take care.